एक बाप चाता था अपने चोटे से बच्चे को कि वो पैसा कमाना सीखें, तो उसको बोल दिया कि आज तुझे खाना तभी मिलेगा जब तू एक पैसा लेकर आएगा, मेरे हाथ में देगा तुझे खाना दूगा मैं, तो वो गया, तो अपने चाचा के पास चला गया, पापा ने वो पैसा, एक रुपया कुवे में डाल दिया, हट, ठीक है, उसको दे दिया खाना, अगले दिन भी यही बोला, जब तू एक रुपय ले किया, तुझे तभी मिलेगा, फिर अगले दिन वो अब चाचा, चाचा से डिली डिली तो मांग नहीं सकते, समझ में आत एक दिन ऐसा था कि वो चाचा के पास गया, पापा के पास गया, ताया के पास गया, सब के पास चला गया, समझ मारा किसी ने उसको पैसा नहीं दिया, अब उसको पता लगा कि अब एक रुपया नहीं दूँगा तो भूखा मरूँगा, तो उस बच्चे ने निराश हताश होग के वो गाऊं में घुमता रहा एक जगाě पर एक लकड हारा लकड काट रहा था उसने लकडी तो पैसे काट थे जै चीरे करते हैं थे चोटे तो वोolis कहता है की आपके पास कोई काम है क्या आप मुझे एक रुपए दे सकते हो क्या ऐसे उसने पूछा आप मुझे एक रुपया दे सकते हो क्या बोले कि दे तो सकता हूं लेकि उसके लिए तुम्हें काम करना पड़ेगा तो बोले क्या काम करना है बोले कि मैं लकडी काट रहा हूं इन लकडियों को बस महाँ पर जचाना है मैं तुम्हें एक coalition और फिर वो गया अपने पापा के पास, पापा IKnow vale के दिखाया पापा एक रुपया पता है वो समझ तो गए थे कि इस बार ये मेहनत से कमाके लाया क्योंकि सारे रिसिदारों को तो मना कर दिया था फिर भी एक रुपया लाया तो मेहनत से कमाके लाया होगा फिर भी उसके पापा नहीं क्या क्या पता है वो एक रुपया लिया प्लीज इसे मत फैको बस उसके बाद से न उसके बाप ने उससे पैसा नहीं मंगा खाने के लिए क्योंकि उससे यही पार्ट पढ़ाना था कि पैसे की वैल्यू क्या होती है और कमाया कैसे जाता है तो वो बच्चा सीख गया कि कमाया कैसे जाता है तो समझो यहाँ पर हर एक छोटी-छोटी चीज ना मैने रखती है तो यह ऐसा मत सोचो कि हम लोग कमा नहीं सकते